So guys, क्या आप लोग एक सौफ़वेर की तलाश में थे जिसमें आपको dedicated game recording mode देखने को मिल जाए और उसी की साथ साथ उस सौफ़वेर की मदद से आप लोग अपने laptop या computer की completely screen recording कर पाओ हर एक छीज की साथ ही साथ उसमें webcam का support भी हो और उसी सौफ़वेर में आप लोग lectures भी ले पाओ विट यूजिंग यूर webcam और उसमें आपको important tools like marker and pen का support मिल जिससे आप लोग कुछ भी important चीज़ों को mark करके highlight कर पाओ lecture के दोरान और बाद में उसी सौफ़वेर की मदद से आप लोग अपने recordings को edit कर पाओ यह सारी चीज़े possible हो सकते है गौम cam सौफ़वेर से यह एक easy to use and low cost screen recording सौफ़वेर है जहाँ पे left side पे आपको सारे के सारे features देखने को मिल जाते है लेक screen recording, image capture, webcam recording, game recording and lecture recording का बात करें first feature की जो कि है screen recording का जैसी आप लोग इस feature पे टाइप करोगे या वेब को screen recording के काफ़ी सारे options देखने को मिल जाएगे जो first option है वो है full screen recording का जैसी आप लोग इस option पे टाइप करोगे आप लोग अपने PCI computer की full screen recording कर पाओगे जो भी आपके screen पे चल रहा होगा वो सारी की सारी चीज़े आप लोग record कर सकते हो चाहे वो YouTube का वीडियो हो कोई website हो, software हो या फिर कुछ भी हो आप हर एक चीज़े record कर सकते हो second option है वो है region का इस feature को use करके आप लोग specific region की screen recording कर पाओगे मतलब आपको को specific part की screen recording करनी है तो आप लोग उस part की recording कर पाओगे इस feature को use करके so यह भी काफी useful feature है जो आपके काफे time काम आ सकता है और guys जो भी आप लोग recording करोगे वो recordings आपको इस software के home screen पे देखने को मिल जाएगी और guys जैसे कि मैंने आपको कहा था इस software में आप लोग recording के दोरान अपने webcam को भी use कर सकते हो तो यहाँ पे आपको P.I.P. mode देखने को मिल जाते हैं जैसे ही आप लोग उसके पर tap करते हो आप यहाँ पे आपके webcam को use कर सकते हो recording के दोरान हैं जैसे हाँ पे आप लोग आपकी webcam की position को भी change कर सकते हो साथी साथी हाँ पे तीन आपको और useful features देखने को मिल जाते हैं आप अगर चाहो तो recording के दोरान स्रीफ अपना webcam दिखा सकते हो ताकि आप लोग आप एक proper facecam setup दिखा पाओ अपने viewers को उसके बाद guys आप लोग अगर चाहो तो स्रिफ आप लोग screen recording भी दिखा सकते हो और आप लोग चाहोते हैं आप लोग screen recording और webcam भी use कर सकते हो recording के दोरान guys इस software में आपको और भी काफे सारी useful tools देखने को मिल जाते हैं like draw tool जैसे इस tool पर आप लोग टाइप करोगी हाप आपको pen highlighter figure like a square boxes circle यह सारी चीजों काप लोग यूज कर सकते हैं important चीज काप लोग अंडरलाइन कर सकते हो pen से फिर आप लोग हाप लोग हाप लोग यूज कर सकते हो कोई भी चीजों का हाइलाइट करने के लिए hen gage यहाप लोग यहाप लोग रेक्टेंगल अडरो यह सारी चीजों ड्रॉ कर सकते हो जो कि आपको अपको काफ़े दा काम आसकती है यहाप लोग किसी भी चीजों को बलर कर सकते हो जो आप अपने recording में दिखाना नहीं चाहते हो हैंगे इस software में आपको effect को option देखने हो मिल जाते हैं जिस पर अगर आप लोग tap करते हो तो आप लोग अपके screen recording में कहीं पर भी image को add कर सकते हो like आप लोग उस image का reference देना हो या आप लोग उस image का as a logo यूज करना चाहते हैं तो आप लोग उसको कहीं पर भी place कर सकते हो साथी साथ यहाँ पर आप लोग text भी लिख सकते हो और फिर उस text के style को उसके font को उसके size को आप लोग हर एक चीज़ को customize and place कर सकते हो खुद के हिसाब से और गैस इस software में आपको एक और useful feature दिखने को मिल जाते हैं जो कि है recording schedule का जिसके मलसे आप लोग recording को schedule कर सकते हो आपको यहाँ पर simply start time डालना है और आपको duration डालना है और आपको action पर जाके ok पर tap कर देना है फिर जो भी time आपने set करके रखा होगा उस time पर आपकी recording start and stop हो जाएगी सो किस यह तो था इस software का first feature सो जो first feature में कितने सारे feature है बात करते हैं सोटफे के second feature की जो की image capture का so guys इस feature की मदद से आप लोग अपने laptop या computer में किसी भी screen को capture कर पाऊगे आप लोग चाहो तो specific part को capture कर सकते हो like को image हो गया या तो आप लोग पूरी की पूरी screen को भी capture कर सकते हो and यह भी सारी चीज़े इस software के image वाले section में जाकर save हो जाएगी so guys आप लोग अपने webcam को यूज करके recording भी कर सकते हो like आप लोग अपके webcam को facecam recording करने के लिए यूज कर सकते हो यहाँ पर आप लोग अपके image को text को हर एक चीज़ों को add and customize कर सकते हो साथी साथ आप लोग आपको काफे सरी settings option देखने को मिल जाता है like rotation setting, resolution setting, color setting and so on guys यहाँ पर जो fourth feature है वो है game recording का, इस feature को यूज करके आप लोग अपने किसी भी game की gameplay को record कर पाऊगे आपको simply इस feature पर tap करना है, आप एक छोटा सा window आ जाएगा, आपको simply आपके game को select कर देना है and जिसी आप लोग उस game को select करोगे, अगर वो game compatible होगा recording के लिए तो उस game का नाम यहाँ पर आ जाएगा आप F12 पर tap करकी game को record कर सकते हो, या फिर directly आप लोग recording वाले option पर tap करकी game को record कर सकते हो and भाई जो gameplay की quality आती है, वो quality काफी amazing होती है, आप लोग quality खुझ से देख सकते हो, recording करने के बाद भी quality काफी amazing आईए यहाँ पर मैं आपको GTA 5 की भी gameplay recording बता देता हूँ, GTA 5 आपको पता है 70 GB के उपर का game है and इसकी भी gameplay में recording काफी amazing आईए, तो यह software आपके लिए काफी दा काम आ सकता है आपकी gameplays को record करने के लिए and फिर उसको बाद में YouTube पे upload करने के लिए so बात करते है software के fifth feature की जो की है lecture recording guys इस software को आप लोग use कर सकते हो lecture recording करने के लिए आपको simply lecture recording वाले option में जाना है and वहाँ पे जाके आपको ppt file को select करके उसे import कर लेना है फिर आपको simply ok पे tap करना है and आपकी ppt file with your webcam यहाँ पे आ जाएगा guys lecture recording में आपको draw tool सबस्दा काम आएगा because यहाँ पे आप लोग pen and highlight feature को use कर सकते हो pen की मदद से आप लोग किसी भी important चीज़ को underline कर सकते हो and highlight tool से आप लोग किसी भी चीज़ों का highlight कर सकते हो जिससे सामने आलों को वो चीज़े काफी आसानी से समझ में आ जाएगी guys यहाँ पे आप लोग draw tool में pen और highlight के size को increase कर सकते हो उसके color को भी change कर सकते हो and guys यहाँ पे आप लोग lecture recording में कोई भी text को भी लिख सकते हो इसको भी काम ही आएगा जिससे आप लोग प्रॉपरली किसी को भी कोई भी चीज़े explain कर पाऊगे and guys यहाँ पे आप लोग जो भी चीज़े बता रहे हो उस चीज़ों करके भी बता पाऊगे इसमें आपको काफी सारे amazing and useful tools and features देने को मिल जाते है guys यहाँ पे जो next tool या feature है वो है board का यहाँ पे आपको एक separate board मिल जाते है जिस पे आप लोग कुछ भी लिख सकते हो draw कर सकते हो image को add कर सकते हो तो guys definitely यह जो lecture recording feature यह teachers के लिए students के लिए काफी ज़दा काम आने वाले and आप लोग देखी सकते हो आप लोग को इसका इस्तमाल कैसे करना है आभी तो सब लोग work from home कर रहे और काफी सारे teachers लोग घर से ही पढ़ा रहे है तो उनके लिए यह software काफी दा काम आ सकता है guys इस software में आपको video editing का feature भी मिल जाता है video editing में भी आपको दो different feature देखने को मिल जाते है एक है quick edit and second है advanced edit quick edit पे tap करके आप लोग अपने clip को crop कर सकते हो उसके volume को increase decrease कर सकते हो and बस फिर आप लोग उसे convert कर सकते हो और कोई feature आपको quick edit में देखने को नहीं मिलता है because यहाँ से आप लोग video को quickly edit कर सकते हो second जो है advanced edit guys इस feature को use करके आप लोग अपने video को crop कर सकते हो and यहाँ पे आप लोग जितने sections चाओ उतने sections को crop कर सकते हो and simply उसको नीचे timeline में drag करके डाल सकते हो means advanced level के edit आप लोग कर सकते हो थोड़ी बहुत advanced एक्दम high level के advanced editing आप लोग नहीं कर पाओगे आप बस इसा कितना section क्रॉप कर सकते हो फिर उसके बाद guys यहाँ पे आप लोग थोड़ा video में customization कर सकते हो like यहाँ पे आप लोग fps increase कर सकते हो resolution change कर सकते हो video के bit rate को change कर सकते हो फिर video के codec को change कर सकते हो video के format को change कर सकते हो यहां पर चैनल को भी चेंज कर सकते हो फिर अदर्स में भी आपको यहां पर speed को option दिखने को मिल जाते जिसमें आप लोग speed को increase decrease कर सकते हो music को भी हाप लोग डाल सकते हो and फिर आपको simply tap करना है convert पे फिर आपकी video जो है बन से डियुक्तक लिंग आपको डाउनलोड कर सकते हO जिसे तो है तो यह सब्सक्राइब यह पर ने पड़ ना ना चाहे तो आपको पैसे देने पड़ेंगे जो बेसिक पर जिसमों है अपको 44 का डिसकांट और आपको permanent license मिल जाएगा फिर यहाँ पर जो प्रो वर्जिन है वह आपको पढ़ेगा 50 डॉलर का यहाँ पर 26% का discount मिल जाएगा permanent license के साथ लाइसेंस को अपक्रेट भी कर सकते हो 10 डॉलर देखे यहाँ पर इस वर्जिन इस वर्जिन फ्री वर्जिन एक बेसिक वर्जिन एक प्रो वर्जिन यहाँ पर लोग कॉंपरेजन देख लो सबसेदा फाइदा जो है वह प्रो वर्जिन में है बिकोज आपको completely add-free experience मिल जाता है कि रेखे बिको ऑबसेदा को ऑपको नहाँ जाता है जाता है जाता है टाता है